स्टूडेंट्स के नजर में देखा जाए तो एक अच्छा कॉलेज वही है जहां उन्हें उनके मन की करनी दी जाए अब ये ठीक भी है और गलत भी क्योंकि स्टूडेंट्स का देखा जाए तो पहला अबजेक्टिव कॉलेज में इड्मिशन लेने का होता है प्लेसमेंट्स ना कि 12 की तरह सिर्फ अपनी स्टूडीज पर फोकुस करना त्यूरेटिकल नॉलेज लेना इससे नुकसान भी होता है उन स्टूडेंट्स के लिए जो सिर्फ करियर को इसलिए बनाना चाहते हैं ताकि उन्हें एक अच्छे पैकेज मिल सके अब अगर बात करें आज इस कॉलेज की तो स्टूडेंट्स बिलकुल भी सेटिसफाइड नहीं है इस कॉलेज के प्लेसमेंट्स से और तभी सबसे बड़ा सवाल उड़ता है कि इस कॉलेज में प्लेसमेंट्स के नाम पर कुछ और भी नहीं है सब दिखावा है पर ये भी कहा जाता है कि इससे जादा वर्स्ट कॉलेज उन्होंने नहीं देखा रिव्यूस की माने तो अब कहीं न कहीं ऐसा भी लगता है कि जो बात कॉलेज के बारे में कहीं जा रही है वो कहीं सही तो नहीं ये बात कुछ और भी है क्योंकि IILM लोधी रोड के facts and figures देखें तो काफी सरहानिये है तो फिर क्यों ऐसे सवाल उठते हैं इस कॉलेज पर तो चलिए ऐसे ही सवालों को मद्दे नजर रख कर आज करते हैं IILM लोधी रोड कैंपस का reality check Hello guys मैं Simran Colleges 18 की तरफ से आई हूँ IILM campus लोधी रोड का review लेकर आज हम जानेंगे college के backgrounds, approvals, location, courses, fees, infra, campus life और placements के बारे में IILM group की बात करें तो इसका establishment 1993 में हुआ था और लोधी रोड campus IILM के 3 campus में सबसे पुराना campus है जिसने education को काफी professionalize किया है और students को वो resources दिये हैं जिनकी students को जरूरत है अपने career development के लिए और अपने इस 30 से जादा साल के experience को जिस तरह से इस college ने use किया है उसी experience ने IILM को एक इतने अच्छे पर्माने पर खड़ा किया है कि आज ये one of the best colleges में से एक है approvals की बात करें तो IILM campus Lodhi Road AICTE और PRME that is principles for responsible management education से approved है और national board of accreditation AIU से भी accredited है rankings में college को edu universal के द्वारा 10th ranked प्राप्त है जिसके location के बात करें दोस्तों तो ये डेली Lodhi Road में पढ़ता है जिसका nearest metro station ज्वाहरलाल नहरू metro station है और ये well connected area जहां से students को पहुचने के लिए cabs और public transport easily मिल जाते है courses देखें तो यहाँ पे undergraduate में BBA courses है जिसमें specializations भी available है like psychology, entrepreneurship, communication जिसके पूरे जानकारी आप हमारी screen पर देख सकते है higher graduation की बात करें तो college PGDM courses कराता है जिसमें काफी specializations है like PGDM in marketing, in finance, entrepreneurship, data analytics and much more साथ ही IALM ने कई benchmarks भी establish किये हैं जैसे कि two international universities से tie-up करके जो है Wharton, Stanford और Harvard University और यहाँ आपको हर साल लगबग 11,50,000 से 21,00,000 तक का खर्चा करना होगा according to जो courses आप select करोगे जिसमें कई तरह के scholarships भी दोस्तो available हैं जिसके पूरे जानकारी के लिए आप हमें नीचे दिये गए हमारे help line नमबर पे call कर सकते हैं इंफ्रा देखें तो यहाँ पे essential facilities जिससे computer labs, sports facilities, gym, cafeteria, library, auditorium, hostel available है Labs well maintained है और library में books का काफी अच्छा collection आपको मिल जाएगा Sports के लिहाज से आप यहाँ indoor games enjoy कर सकते हैं Outdoor games की यहाँ सुविधा नहीं है दोस्तों Campus life के अगर हम बात करें तो college में industrial visits, educational tours, time to time conduct किये जाते हैं और यहाँ काफी तरह के clubs available हैं जैसे की debate, NGO, cultural, editorial, sports, management, entrepreneurship, etc So campus life पे दोस्तों यहाँ पे ठीक है Placement जिसकी बात करें तो यहाँ का highest package जो यह university क्लेम करती है वो 11 लाग का है और average 6 लग बाकि placements के कुछ और deep insights के लिए आपको हमें call करना पड़ेगा ताकि आप यह जान पाओ कि आप जो courses करने जा रहे हो इस college से उसमें कितने highest package रहा है इस university का तो अब वीडियो को दोस्तों conclude कर लेते हैं ILM Lodhi Road आपके लिए अच्छा विकल्ब साबित हो सकता है पर फिर भी कुछ deep analysis करना ज़रूरी है जिसके लिए आप हमें call कर सकते हैं क्योंकि आपके लिए भी यह जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या आपकी strength और interest इस college के environment से match होगी भी या नहीं तो तब तक के लिए मैं Simran आपसे विदा लेती हूँ मिलती हूँ हमारी next video के साथ और अब आपको पता है न क्या करना है call करो हमें जल्दी ताकि decision wisely ले सके और हाँ channel को subscribe और इस video को like share करना बिल्कूल भी न भूले thank you